हाँ दोस्तों, Rajwant Singh mohali property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। वीडियो में मैंने यू मार्क किया है, आपको मार्क किया है यहाँ पर राइट हैंड पे RICH MINDSET वाले बंदे और लेफ्ट हैंड पे मैंने लिखा है पुअर माइंडसेट वाले बंदे। यदि आप यहाँ हो, इधर आने की बजाय आपको उधर जाने की ज़रूरत है। क्यों जाने की ज़रूरत है? क्योंकि इसमें मैंने ये समझाने की कोशिश करूंगा मैं कि आपको पुअर माइंडसेट के बेनिफिट्स क्या हैं, नुकसान क्या हैं और हमारा ये किस तरीके से लंबे टाइम तक नुकसान कर सकती है या थोड़े समय के लिए नुकसान कर सकती है, और ये जो RICH MINDSET है इसके क्या बेनिफिट्स हैं, ये कहाँ तक हमें बेनिफिट दे सकती है, इसके बारे में आज डिटेल में बात करने वाला हूँ। वीडियो में अंत तक बने रहना। दोस्तों, सबसे पहले जो पुअर माइंडसेट वाले लोग हैं इनके पास लैक ऑफ बिलीफ होता है। मतलब इनका जो बिलीफ सिस्टम है वो बहुत पुअर होता है। इनको ना तो खुद पर भरोसा होता है और ये ना सामने वाले पर भरोसा करते हैं। मतलब बिलीफ जो है, इनका विश्वास है वो बहुत ही कम रहता है। अपने आप पर भी विश्वास नहीं कि मैं ये काम कर सकता हूँ, सामने वाला बंदा करे उसके ऊपर भी विश्वास नहीं करते कि ये हमारे साथ कोई गड़बड़ ना हो जाए, ये हमारे साथ कोई चीटिंग ना हो जाए, ये हमारे साथ ऐसा ना कर दे। और जो आदमी RICH MINDSET वाला है उसके पास स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम होता है। पहले ही वो उसको लगता है कि मैं ये काम मैं कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप ना कर सके तो सामने वाले बंदे उसके सहयोगी हो सकते हैं, उसके एम्प्लॉय हो सकते हैं, उसके कोई और मतलब साथी साथी संगी हो सकते हैं, उनसे काम करवा सकता है। मतलब इसका अपना बिलीफ सिस्टम भी ठीक है और दूसरों के ऊपर भरोसा करके, दूसरों के ऊपर विश्वास करके भी ये काम करवा सकता है। नंबर दो पर एक्सक्यूजेस, इसके पास बहाने ही बहाने होंगे, ये बहाने करेगा। बहाने कब कौन करता है? एक आपने कहावत सुनी होगी कि जब आंधी आती है तो वो पेड़ उखड़ कर बह मतलब उठ जाते हैं, गिर जाते हैं जिनकी जड़ें मजबूत नहीं होती। मतलब ये फिर उन वो लोगों को क्या कहते हैं, हमारे इसने ये नुकसान कर दिया, हमारा उसने ये नुकसान कर दिया। किसी ऐसे बंदे को यदि कहीं बिजनेस में लॉस हो जाए तो ये लोगों के ऊपर सारा लॉस डाल देता है कि मेरे रिश्तेदार अच्छे नहीं थे, मेरे पार्टनर अच्छे नहीं थे, मेरे एम्प्लॉई अच्छे नहीं थे, मेरा टाइम अच्छा नहीं था, मेरा कुछ दूसरा मेरे को प्रॉब्लम आ गई, मेरे को ये प्रॉब्लम आ गई। इसके पास प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। और ये सारे का सारा ये सब प्रॉब्लम्स होते हुए भी, ये नहीं कि इसको प्रॉब्लम्स नहीं है, RICH MINDSET वाला उनमें से सोल्यूशन ढूंढता है, उनमें से हल हल ढूंढता है। भाई जिस चीज़ को आप देखोगे वही आपको दिखेगा। मैं पहले भी अपनी फिल्म में भी मैंने जो मैं एक शराबी उसमें बताया था कि जब आप समस्या को देखना शुरू कर देते हो तो समस्या बड़ी हो जाती है, और जब समस्या से दूर होके सोल्यूशन को देखना शुरू हो जा-, कर देते हो तो सोल्यूशन बड़ा हो जाता है, और जब सोल्यूशन बड़ा हो जाता है तो डेफिनेटली आपकी समस्या छोटी हो जाती है। बिली लिम में जो किताब डेयर टू फेल, उसमें उसने कहा है कि जो जिस लेवल पर, जिस मेंटल लेवल पर आपकी समस्या शुरू हो जाए, आपको यदि उसका सोल्यूशन चाहते हो तो आपका मेंटल लेवल उससे ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। सो, ये इसके पास सोल्यूशन रहते हैं, इसके पास एक्सक्यूज। तीसरा, ये लक डिपेंडेंस, ये कहता है जी किस्मत में होगा तो कर लेंगे, या हमारी तो किस्मत ही ऐसी है, हमें तो परमात्मा ने ही ऐसा बना के भेजा है, हमारा कुछ नहीं हो सकता। ये चुप करके सरेंडर कर देते हैं, मतलब बिल्कुल ही सरेंडर करके बैठ जाते हैं। और जबकि ये बंदा इसमें इनमें प्लानिंग करता है कि यार ये तो हो गया, ठीक है जी, ये अपने किस्मत तो जो है है, लेकिन हमारी प्लानिंग भी तो रहेगी कुछ। हम लक के ऊपर डिपेंडेंट ना होके हमने अपनी प्लानिंग भी करनी है। यदि हम प्लानिंग अच्छे तरीके से करने में कामयाब हो जाते हैं तो डेफिनेटली एक ना एक दिन ऐसा आता है कि परमात्मा भी हमारी बांह फड़ लेता है। सो, इस बात का इसको पता है, RICH MINDSET वाले को पता है, जबकि पुअर माइंडसेट वाला तो कहता है हमारी किस्मत ही खराब है, या हम तो पैदा ही गरीब मरने के लिए हुए हैं, हम पैदा जहाँ पैदा हुए हैं वहीं पर हम मरेंगे। सो, अगला जो है इसका चौथा, बिलीव्स इन मिरेकल। ये कभी कहीं जाएगा, कभी कहीं मत्था टेकेगा, कहीं कुछ, ये समझता है कि कहीं ना कहीं चमत्कार हो जाएगा। चमत्कार होते हैं, बहुत कम होते हैं, ऐसा नहीं चमत्कार नहीं होते, चमत्कार होते हैं, बहुत कम होते हैं। और जो जिस आदमी के लिए चमत्कार होते हैं वो उसको भी कुछ ना कुछ करना पड़ता है। घर पे पड़े भी कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि ये कहा जाता है God helps those who help themselves, परमात्मा उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद खुद करते हैं। तो ये जो है ये मिरेकल में भी ऐसे हो गया, ये चमत्कार हो जाएगा तो हमारा ये हो जाएगा, ये चमत्कार हो गया तो हमारा ये हो जाएगा। जबकि ये सारे रिस्क को देख के, रिस्क को मैंने अपनी किताब में जो नॉट Mad So bad है, रिस्क को लिखा मैंने royal income sources, royal income sources after knowledge, after knowledge, R I S K. Risk मैंने है, ये रिस्क मैनेज करके चलता है। ये रिस्क मैनेजमेंट करने के बाद इसका जो अपनी आमदन हो जाती है, रॉयल इनकम सोर्सेज हो जाते हैं, फिर इसके एक अलग अलग स्रोत बन जाते हैं जब ये आदमी रिस्क को मैनेज कर लेता है। जबकि ये रिस्क के स्पेलिंग में नहीं पड़ता, ये सिर्फ सिंपल किस्मत में या कोई चमत्कार में ही विश्वास करता है। अगली बात, ब्लेम गेम। पांचवें नंबर पर ब्लेम गेम है। भाई ये फिर <clears throat> जब ये बंदे का बंदे का कोई गड़बड़ हो जाती है, कोई नुकसान हो जाता है, तो ये फिर अपनी बातें दूसरे पर फेंकता है, दूसरे आदमी को बोलता है कि उसने मेरा ये नुकसान कर दिया, उसने मेरा ये नुकसान कर दिया। ये बंदा जो रेट्रोस्पेक्ट करता है, कैलकुलेशन करता है कि मेरे से गलती कहाँ हुई, मैं किस गलती से बचना चाहिए था मेरे को, कौन सी गलती है जो मैं फ्यूचर में इसको नहीं कर सकता। यदि थॉमस एडिसन अपनी गलतियों को रेट्रोस्पेक्ट ना करता तो डेफिनेटली वो बल्ब ना बना सकता। ये सुना मैंने कि दस हज़ार बार गलतियां करने के बाद उसने बिजली का बल्ब बनाया। तो जब जो आदमी बार बार कैलकुलेशन करता है, बार बार अपनी चिंतन मंथन करता है, वो आदमी कहीं ना कहीं ज़रूर पहुंच जाता है। जबकि ब्लेम गेम वाला होता, यदि थॉमस एडिसन ब्लेम गेम वाला होता, उसने कहना था यार परमात्मा को यही मंजूर है, मैं नहीं कुछ नहीं कर सकता, बस। ये तो मतलब उसने सिंपल अपने ऊपर डाल देना था या परमात्मा के ऊपर डाल देना था कि परमात्मा को ये मंजूर ही नहीं है कि मेरे हाथ से बल्ब बने। सो ये बात का भी हमने ध्यान रखना है। उसके बाद ये जो रिच पुअर माइंडसेट वाला, ये इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन चाहता है। ये कोई भी काम करता है उसका रिजल्ट तुरंत चाहता है कि अभी रिजल्ट मिल जाए मेरे को, बस अभी ठीक है, जितनी जल्दी रिजल्ट मिल जाए उतना बढ़िया। जबकि ये डिलेड ग्रेटिफिकेशन चाहता है। डिलेड ग्रेटिफिकेशन क्या है कि आने वाले टाइम में चाहे इसको भले टाइम लग जाए, लेकिन उसका फल जो है बहुत बड़ा मिले। इसको फल तुरंत चाहिए। अब तुरंत जो फल है, यदि आप आम खाने के शौकीन हो तो आम को पकने के लिए तो टाइम चाहिए ना। यदि आम का स्वाद लेना है आपने, तो आम कच्चा आम तोड़ के खा लोगे तो आपको स्वाद नहीं आएगा, खट्टा लगेगा। यदि आप आम को खाना चाहते हो तो डिलेड ग्रेटिफिकेशन में आएगा कि उसको पूरा समय दिया गया। जिस आदमी ने मक्खन खाना है, दही और घी खाना है, तो उसको वो कच्चे दूध से नहीं ले सकता, दूध दूध लेना पड़ेगा, फिर उबालना पड़ेगा, फिर दही जमेगी, दही के बाद उसको बलोना पड़ेगा, बलोने के बाद मक्खन आएगा, मक्खन के बाद घी आएगा। सो ये जो डिलेड ग्रेटिफिकेशन, ये असली घी ये है। तो ये डिलेड ग्रेटिफिकेशन में विश्वास रखता है जो RICH MINDSET वाला है। और दूसरा तो कहता है जो मेरे को मिल जाए जल्दी मिल जाए। अगला नोज एवरीथिंग, सातवां जो पुअर माइंडसेट वाला है, जिसको कुछ नहीं पता वो कहता है मेरे को सब पता है। आप गांव में जाते हो, मैं गांव में जाता हूँ, कहीं भी जाता हूँ, तो जिस आदमी को पढ़ाने की बात करें, हम समझाने की बात करें, वो कहता है जी मेरे को तो सब पता है। और पता होता है, और उस, उसने वहाँ बैठा वहाँ बिल्कुल टोटली फ्री होता है। भाई तेरे को पता है तो उठ के चल, उठ के लग आगे, फिर किसी के आगे लग ना, कुछ करके दिखा यदि तेरे को सब पता है। पता कुछ भी नहीं होता, लेकिन वो इस गलत फहमी में जीता है कि मेरे को सब पता है। जबकि RICH MINDSET वाला ऑलवेज लर्न, ये हमेशा सीखने की स्टेज में रहता है। बिल गेट्स अभी भी किताबें पढ़ते हैं, जितने भी बड़े आदमी हैं दुनिया के, जितने बड़े आदमी हैं वो हमेशा रोज लर्निंग करते हैं। और जो पुअर माइंडसेट वाला है वो कहता है मेरे को सब पता है। अगला है बिग डिजायर्स, आठवें नंबर। इसकी इच्छाएं तो बड़ी बड़ी रखता ही, लेकिन उसके ऊपर काम उतना नहीं करता इच्छाओं के हिसाब से। और ये जो RICH MINDSET वाला है ये कन्वर्ट्स डिजायर इनटू नीड, ये अपनी इच्छाओं को ज़रूरत में बदलता है। जब इसकी इच्छाएं ज़रूरत में बदलती हैं तो वो इच्छाएं ज़रूर पूरी हो जाती हैं, क्योंकि ये कहा गया है कि इच्छाएं बादशाह की भी पूरी नहीं होती, ज़रूरत फ़कीर की भी पूरी हो जाती है। सो ये आदमी को पता है, RICH MINDSET वाले बंदे को पता है कि जो मेरी इच्छा है जब तक मेरी ज़रूरत नहीं बनेगी तब तक ये पूरी नहीं हो सकती। दोस्तों कैसा लगा वीडियो आप अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना इसको। तो जल्दी से जल्दी मैं नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा, तब तक आप मेरे चैनल पर बने रहें। सब्सक्राइब कर सकते हो, घंटी वाला बटन दबा सकते हो, कोई आपकी रिक्वायरमेंट है वो भी आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। बहुत जल्द मिलता हूं आपको, आप बने रहें चैनल के साथ, सीखते जाएं, पढ़ते जाएं और आगे बढ़ते जाएं। Thank you very much.